Hello friends and welcome to our channel CreateGhar and our next video. मेरा नाम है प्रभात। आज का हमारा टॉपिक है क्रिएटिंग स्टेयर्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज हम बनाने वाले हैं स्टेयर्स अपने FLOOR PLAN के अंदर। FLOOR PLAN के अंदर हम किस तरह से अपने स्टेयर्स को यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं या कैसे शो करते हैं, आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। यहाँ पे जो अभी आपको स्टेयर्स ये बनी दिख रही होगी, ये है हमारी एल शेप की। तो सबसे पहले तो हमारे पास स्टेयर्स यहाँ पे कितने तरह की होती हैं या कितने तरह की स्टेयर्स को हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो स्टेयर हमारे पास यहाँ पे बहुत सारी तरह की होती हैं, जैसे कि एल शेप होता है, एक होता है यू शेप, हम राउंड शेप की स्टेयर्स को भी क्रिएट कर सकते हैं, वरना एक होता है स्ट्रेट स्टेयर। इसी तरह की आप कहीं भी किसी भी तरह की डिजाइन को अपने FLOOR PLAN के अंदर यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। अभी यहाँ पे आपको जो स्टेयर दिख रही होगी ये है हमारी एल शेप की, क्योंकि इसका जो शेप है वो इस तरह से है और आगे से हल्का सा टर्न हुआ है लेफ्ट साइड की तरफ। तो ये है हमारी एल शेप की स्टेयर। बट अगर हमें यहाँ पे क्रिएट करना होता तो हम यहाँ पे क्या है सिंपली स्ट्रेट स्टेयर भी क्रिएट कर सकते थे, वरना हम यहाँ पे यू शेप की स्टेयर को भी क्रिएट कर सकते थे। बट हमने यहाँ पे क्या किया है, एल शेप की स्टेयर को क्रिएट किया है। यहाँ पे आपके FLOOR PLAN के अकॉर्डिंग जितनी स्पेस है आपके पास या आपको जो भी डिजाइन क्रिएट करनी है उस पर डिपेंड करता है कि आपको यहाँ पे किस तरह की स्टेयर्स को क्रिएट करना है। उसके बाद स्टेयर हम यहाँ पे क्रिएट कैसे करते हैं, हम कैलकुलेट कैसे करते हैं स्टेप्स को कि कितने हमें जीने चाहिए यहाँ पे या किस डिजाइन की स्टेयर होनी चाहिए, ये सारी चीजें हम यहाँ पे कैसे मैनेज करते हैं, चलिए हम उस पर बात करते हैं। सबसे पहले जो मेन पॉइंट है हमारा वो है हमारा स्टोरी हाइट। स्टोरी हाइट क्या होती है? स्टोरी हाइट होती है हमारी ग्राउंड सरफेस से फर्स्ट फ्लोर की जो हाइट होती है उसे हम कहते हैं स्टोरी हाइट। हमें जीने जो बनाने हैं वो कहाँ से कहाँ तक की कितनी हाइट तक के लिए बनाने हैं, तो वो होती है हमारी स्टोरी हाइट, जो कि हम इस केस में सपोज ले लेते हैं 10 फीट। उसके बाद अब स्टेयर में हमें क्या-क्या चीजें देखने को मिलती हैं, चलिए हम पहले उस पर बात करते हैं। यहाँ पे हमें क्या-क्या चीजें दे रखी हैं। सबसे पहली चीज तो हमें यहाँ पे दे रखी है राइजर, जो कि है हमारी ये वाली हाइट। उसके बाद हमें यहाँ पे दे रखा है ट्रेड, यानी कि जिसपे हम पैर रखते हैं। तो सबसे जो मेन पार्ट है स्टेयर को जब भी आप क्रिएट करते हो, जो आपको ध्यान देना है वो है हमारा पहला तो हो गया राइजर और दूसरा हो गया हमारा ट्रेड। राइजर क्या है यहाँ पे, ये जो हाइट आप ऊपर की तरफ देख रहे हो ये है हमारा राइजर। राइजर की हाइट क्या होती है, हम कितनी रख सकते हैं, ट्रेड की जो ब्रेथ होती है वो कितनी हो सकती है, हम उस पर अभी बात करते हैं, ठीक है। तो ये राइजर हो गया हमारा जो कि ऊपर की तरफ जा रहा है। जैसे जैसे आप स्टेयर की तरफ ऊपर चलते चले जाओगे, आपकी जो राइजर की हाइट है वो भी यहाँ पे साथ साथ में ऊपर जा रही है। यानी कि आपको जब भी स्टेयर क्रिएट करना है तो आपकी जो राइजर की हाइट होती है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। तो ये हो गया राइजर, ये हो गया ट्रेड। अब अगर हम स्टेयर क्रिएट करना है तो हम कैसे करेंगे, चलिए हम उस पर बात करते हैं। स्टोरी हाइट आपको पता होगी क्या होती है। उसके बाद अब बात आती है राइजर की। तो राइजर की हाइट जो होती है वो कितनी हो सकती है रेजिडेंशियल पर्पस के लिए, अगर आप घर के लिए स्टेयर बना रहे हैं तो, तो जो राइजर की हाइट होगी वो लगभग 8 इंच से आप 10 इंच तक दे सकते हो। 11 इंच कर दोगे, 1 फीट कर दोगे तो क्या है, आपको पैर उठा के जब रखना होगा नेक्स्ट राइजर पे तो उसमें थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, तो इसीलिए हम 8 इंच या 10 इंच तक रखते हैं। इस वाले केस में अगर हमें स्टेयर बनानी है कितनी स्टोरी हाइट तक के लिए, 10 फीट हाइट तक के लिए, तो हम जो यहाँ पे राइजर लेके चलेंगे वो लेके चलेंगे 8 इंचेस का। उसके बाद अब बात करते हैं ट्रेड की कि ट्रेड का साइज क्या होगा। तो ट्रेड का साइज नॉर्मली कितना होगा, 9 इंच रखोगे तो आपके पैर का साइज जो है वो कंफर्टेबल फिट हो जाए आपकी स्टेयर के ऊपर, उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे ट्रेड का साइज देते हैं। तो नॉर्मली हम यहाँ पे 10 इंच दे लेते हैं। अगर आपके पास स्पेस और ज़्यादा है आपके FLOOR PLAN के अंदर तो आप यहाँ पे 11 इंचेस या 1 फिट भी दे सकते हो ट्रेड का साइज जिसपे हम पैर रखते हैं, जैसा कि अभी हमने देखा था। अब हमें यहाँ पे कैलकुलेट करने हैं नंबर ऑफ स्टेप्स। तो नंबर ऑफ स्टेप्स को हम यहाँ पे कैसे कैलकुलेट करेंगे, हम उस पर बात करते हैं। तो नंबर ऑफ स्टेप्स हमारा यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले तो 8 इंच राइजर की हाइट हम ले लेते हैं। तो 8 इंच यानी कि राइजर हाइट इनटू, अब इनटू हमें यहाँ पे क्या करना है, हम यहाँ पे एज्यूम कर लेंगे कि हमें इतने जीने लगेंगे 10 फीट तक की हाइट के लिए अगर हमारे राइजर की जो हाइट है वो 8 इंच होगी। समझ में आया? अगर हमारे राइजर की जो हाइट है वो हमने यहाँ पे 8 इंच अगर ली है तो उसके हिसाब से हमें कितने जीने यहाँ पे एज्यूम करने पड़ेंगे कि कितने लगेंगे। हम यहाँ पे मान लेते हैं 14 या 15, आई थिंक 15 लगते हैं, तो 15 हमने सपोज अज्यूम किया, ठीक है। राइजर की जो हाइट है वो 8 इंचेस थी, जो नंबर ऑफ स्टेप्स थे वो हमने यहाँ पे क्या लिए, 15। 15 हमारा क्या है यहाँ पे, नंबर ऑफ स्टेप्स। हमारे जो राइजर होंगे वो यहाँ पे टोटल कितने होंगे, 15 होंगे, ठीक है। तो 8 इंटू फिफ्टीन कितना होगा, 8 इंटू फिफ्टीन वन ट्वेंटी, तो 120 हो गया हमारे पास, यानी कि हमारी जो टोटल हाइट है वो कितनी हो गई, 120 इंचेस होगी। इंचेस क्यों होगी, क्योंकि हमारे जो राइजर की हाइट थी वो भी यहाँ पे इंचेस में थी। तो number of steps into riser is equal to 120 inches. अब हम ये कैसे देखेंगे, यहाँ पे हमारे पास जितने भी राइजर्स ये क्रिएट हैं, सपोज ये सारे क्या हैं, 8 8 इंचेस के हैं, ठीक है। तो 8 इंच ये हो गया, उसके बाद 8 इंच ये वाली हाइट हो गई, उसके बाद फिर से हम यहाँ पे 8 इंच और लेंगे तो ये वाली हाइट, फिर 8 इंचेस और तो ये वाली हाइट, इसी तरह से यहाँ पे और 8 इंचेस, फिर ये 8 इंचेस। तो यहाँ पे जो टोटल हाइट हमारी यहाँ पे बढ़ती हुई जा रही है, ये क्या है हमारी स्टोरी हाइट। तो हम इसी के अकॉर्डिंग राइजर की हाइट भी यहाँ पे सेट करते हैं। 8 8 इंचेस है, 8 8 इंच हम यहाँ पे कैलकुलेट करते चले जाएँगे तो टोटल जो हमारी हाइट होगी वो कहाँ तक जाएगी, 10 फीट तक। तो 8 इंच के राइजर हैं, हमारी टोटल हाइट 120 इंचेस है। 120 इंचेस को हम यहाँ पे अगर कैलकुलेट करते हैं फिट में तो हमारा 120 इंचेस डिवाइडेड बाय 12, यानी कि एक फिट में 12 इंच होते हैं, तो हमारी इंचेस में है, अगर हमें फिट में कन्वर्ट करना है तो हम 12 से डिवाइड कर देंगे, तो 120 डिवाइडेड बाय ट्वेल्व जैसा कि यहाँ पे दिया गया है, उसके बाद इक्वल टू, तो उसके बाद हमारा जो आंसर आया वो आया टेन, जो कि होगा फिट में, क्योंकि हमने इसको कन्वर्ट किया है फिट में। उसके बाद अब यहाँ पे हमने इसको कैलकुलेट कर लिया, ठीक है। तो कैलकुलेट करने के बाद हमारी जो टोटल हाइट आई है फिट में वो कितनी है, टेन फिट, यानी कि हमें पंद्रह राइजर लगेंगे आठ आठ इंचेस के हमारी दस फीट की छत के लिए। ये क्लियर हो गया, कितने राइजर, पंद्रह राइजर। तो पंद्रह राइजर हमें अपने FLOOR PLAN के ऊपर क्रिएट करने हैं, यू शेप में या एल शेप में या राउंड शेप में या स्ट्रेट में, किसी भी तरह से आपको बस क्रिएट करने हैं। टोटल कितने, पंद्रह। वापस से हम चलते हैं अपने FLOOR PLAN के ऊपर, सारी चीजें हमने देख ली। हमें यहाँ पे टोटल कितने राइजर चाहिए, फिफ्टीन राइजर चाहिए। साइज क्या है हमारे राइजर्स का, वो है हमारा एट इंचेस। तो उसी के अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे पहले से ही क्रिएट कर रखा है, बट इसको हम कर देते हैं अभी डिलीट। उसके बाद अब हमें यहाँ पे स्टेयर को क्रिएट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको अपने FLOOR PLAN के ऊपर जहाँ पे भी स्टेयर क्रिएट करना है वो सारी चीजें आपको मैनेज करनी पड़ेंगी खुद से ही। हमारे पास अभी यहाँ पे स्पेस है तो हम यहाँ पे स्टेयर को क्रिएट कर लेते हैं। ओ एंटर, उसके बाद थ्री फिट। आपकी जो ट्रेड की जो ब्रेथ होगी यानी कि चौड़ाई होगी स्टेप्स की, वो कितनी होती है, लगभग नॉर्मली थ्री फीट होती है। आप चाहे तो उसे इंक्रीज कर सकते हैं अपनी स्पेस के अकॉर्डिंग। अब हमें यहाँ पे टोटल कितने राइजर्स क्रिएट करने हैं, फिफ्टीन, जैसा कि अभी हमने देखा था। तो ऑफसेट ट्रेड का साइज हमने कितना लिया था, मैं आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ। स्टोरी हाइट थी हमारी यहाँ पे टोटल दस फीट। हमने जो राइजर की हाइट ली थी वो कितनी ली थी यहाँ पे, एट इंचेस। उसके बाद हमारा जो ट्रेड का साइज था वो हमने लिया था यहाँ पे टेन इंचेस। उसी के अकॉर्डिंग नंबर ऑफ स्टेप्स हमने यहाँ पे कैलकुलेट किए थे। अगर हमारे पास आठ इंच का राइजर होगा, हमें टोटल पंद्रह राइजर लगेंगे दस फीट तक की हाइट पर जाने के लिए। तो ये सारी चीजें हमने यहाँ पे कैलकुलेट कर ली थी। उसके बाद हम FLOOR PLAN पे जाएँगे। अब हमें यहाँ पे क्रिएट करना है टोटल पंद्रह राइजर। तो ऑफसेट ट्रेड की हाइट हमने दी थी टेन इंचेस, टेन इंचेस टाइप किया, एंटर। एंटर करने के बाद हम इसको नीचे की तरफ टेन टेन इंचेस ऑफसेट कराते हुए चले जाएँगे। पहले हम ऐसे ही ऑफसेट करा देते हैं यहाँ पे। अब सपोज यहाँ पे हमने इतने राइजर्स को क्रिएट कर लिया है, मैं यहाँ से जो एक्स्ट्रा लाइन है वो कर देता हूँ डिलीट, ये कर दी। उसके बाद अब यहाँ पे आपको किस तरह की स्टेयर को क्रिएट करना है, यानी कि अगर आपको इस तरह से क्रिएट करना है तो ये हो गई हमारी एल शेप। आपको यहाँ पे बिल्कुल स्ट्रेट स्टेयर अगर कैलकुलेट करना है तो वो होगी स्ट्रेट यू शेप। किस तरह की स्टेयर को आपको क्रिएट करना है वो आपके ऊपर ही डिपेंड करता है, आपके घर के FLOOR PLAN के ऊपर डिपेंड करता है। हम यहाँ पे बनाएँगे एल शेप की, हमने इसको कर दिया ट्रिम। उसके बाद अब यहाँ पे हम कैलकुलेट करते हैं टोटल कितने हो गए, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस, दस हो गए। हमें यहाँ पे पांच और क्रिएट करने हैं, तो फिर से ऑफसेट टेन इंचेस, एक दो तीन, और जो दो बचे हैं वो चार और ये पांच। बाकी जो एक्स्ट्रा लाइन्स है उनको कर देते हैं यहाँ पे ट्रिम। उसके बाद अब हमारे पास जो ये वाला पार्ट बचा है इसे हम क्या कहते हैं, हम वापस से चलते हैं अपनी स्टेयर्स की इमेजेस पे।
यहाँ पे आपको जो ये पार्ट दिख रहा है इसे हम कहते हैं लैंडिंग, जो कि टोटल एक स्टेयर में या एक स्टेप में काउंट होता है। जैसे कि एक ये हो गया स्टेप, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, और ये जो पूरी की पूरी लैंडिंग है इसे हम करते हैं एक स्टेप में काउंट। तो ये हो गया छः, उसके बाद फिर सात आठ नौ दस ग्यारह, इस तरह से यहाँ पे काउंट होता है। तो हमने सेम वही यहाँ पे भी करा है, एक हमने छोटी सी थ्री बाय थ्री की एक लैंडिंग को क्रिएट करा है, जो कि है हमारी ये वाला पार्ट। इसे हम कहते हैं यहाँ पे लैंडिंग, जो कि काउंट होता है एज अ एक स्टेप। तो हमारे पास यहाँ पे टोटल अब कितने हो गए राइजर, 15 राइजर कैलकुलेट हो चुके हैं हमारी कितनी हाइट के लिए, 10 फीट की हाइट के लिए। तो हमारी जो स्टेयर थी वो हमारे FLOOR PLAN के ऊपर क्रिएट होके आ चुकी है बहुत ही सिंपल वे में। इसी तरह से अगर आपकी हाइट जो है वो 10 फीट से ज़्यादा है, उसी के अकॉर्डिंग आप अपने राइजर की हाइट ले लो, लगभग 9 इंच ले लो या 10 इंच भी ले सकते हैं। उसके बाद आप ट्रेड का साइज ले लो, उसी के अकॉर्डिंग नंबर ऑफ स्टेप्स आप अज्यूम कर लो। सपोज यहाँ पे अब हमें चाहिए 11 फीट के लिए 8 या 9 इंच का राइजर ले लो। उसके बाद स्टेप्स आप एक एक बारी कैलकुलेट कर लो। सपोज पहले 16 ले लो, अगर फिर भी नहीं बैठता है फिट तो फिर 15 ले लो। इस तरह से आप नंबर ऑफ स्टेप्स को अज्यूम करके और अपने लिए यहाँ पे स्टेप्स को क्रिएट कर सकते हो बहुत ही इजीली अपने FLOOR PLAN के ऊपर। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। For latest updates, floor plans, house designs के लिए आप हमारे पेजेस को भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you so much.